हेलो एंद नमस्कार फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स आज हमारे पास है एक बार फिर से जियो का एफ 202 इस मोडल तो फ्रेंट्स इसमें भी प्रॉब्लम क्या है वह आप देख लीजिए तो सबसे पहले चार्जर लगाते हैं तो हमने चार्जर लगा दिया है वट यह ओन नहीं में प्रव्ल्म है तो फ्रेंट्स फिलाने इसकी बी प्रॉब्लम देख लेते हैं कि हमने बाहर कर दिया है और वीडियो को बाहर करने के पहले हम आपको यह बैट्री नहीं के नहीं है तो मल्ल्टीमेटर को 27 Con cheap कर लेते हैं और इस तरीके से रहे च्यावां पर चैक सब्सक्राइब लिए अगर से ज्यादा चार्ज कोई भी प्रोब्लम बैटरी में नहीं है अब भी बात आती है कि मोवाइल की जो है टेस्टिंग यानि की मोवाइल में जिसके बजह से लिए डेड है तो बीप की रेंच पर हमने मल्टी मीटर को सेट कर दिया है और रेट क्रॉप को रखा है हमने ग्राउंड पर और आप दिख सकते हैं कि बीप की बॉइस जो हैपन को मिल रही है यह बैटरी कनेक्टर का पॉजिटिव सिरा है और यही सिरा हम नेगेटिव पर इस तरीके से आपको फाइंड आउट करना है वह आप इस विडियो में देखेंगे और बड़े तरीकी से इस तरीके की पराज्म को जो हैанс कर सकते हैं आप नकाले को इसको بिल्कुल इजी तरीके से सवकंव कर वाइनर में दि पर पिलेट को भी बाहर निकालेंगे अभी तो हमने ओपन कर लिया है मुबाइल को और PCV बोड को भी बाहर निकाल दिया है तो अभी देख लेते हैं बोड में आखिर प्रॉब्लम है क्या तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि यह जो चार्जिंग जो लगे हुए है के बज़े से सौट कर रहा हूँ फोन तो इसको थोड़ा आगे पीछे कर देंगे तो यह कंफर्म हो जाएगा कि यहीं से थी कि नहीं थी और इसके बाद मल्टी मिटर से चेक कर लेंगे तो फ्रेंट्स हमने थोड़ा सा वायर को आगे पीछे कर दिया है तो इससे यह होगा कि अगर इससे होगी प्रॉब्लम तो देखो सौल हो जाएगी और अगर इससे नहीं होगी तो फिर आगे प्रोसेस जो है देखी जाएगी तो फ्रेंट्स मल्टी मिटर को हम एक बढ़ से देख लेते हैं तो फ्रेंट्स देख सकते हैं आपके प्रॉब्लम हमारी जैस के तस है कहीं भी कोई भी सॉलूसन नहीं हुआ है तो अभी आपको करना क्या है यह वाली जो पत्ती है इसको आपको इस तरीके से ओपन कर देना है देख सकते हैं आपके इस तरीके से आपकी प्रॉब्लम का जो है सॉलूसन होगा तो आपको सबसे पहले इस तरीके की पत्ती को ओपन कर दिना है और आप देख लेना है कि जो इसके अंदर जो लगी होती है पत्तिया वो कहीं न कहीं कोई सी अटेच ना हो रही ह oversight है तो इसको सिधा कर दें एहेंगर कोई भी unfinished नहीं है तो क्वाटर लिमेज भी प्रॉबलम नहीं लग रह रहे है बगर चार्जिंग यहां टिके आँगे एजए व्याइके व्यांदस आप आप वहां शीजा vienen कि बार में जो है इससे problem को solution कर सकते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा वह आप समझ लेजिए ताकि आप भी बड़े इजी तरीके से अगर फुल सौर्ट मोबाइल की problem हैं तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं वह भी विदाउट रोजिन पेश्ट के और स्ट्रेम्ट के सॉल्व सॉल्व सौलुशन कर दिया या लेकिन अएप देख सकती हैं कि हमारे पास इस टैम पहर है पैट्रॉल हमारे पास पैट्रॉल है उसमें क्या होता था कि रोजिन पेट डाल के शॉट किलर से साटिंग को बाहर apenas कल लिए ए जाता था लेकिन यहां पर हम पैटरॉल का इस्थिमाल रहा हैं यह्या आप दिख सकते हैं कि हमने पूरे मुबायल में जो है भी बिनाना ऐसे नहीं बता그llo तो फ्रेंट्स इसका जो blue wire है यानि की negative सिरा है उसको हम ground पे इस तरीकी से चिपका देते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम ground जो है यहाँ पे हम हलका सा paste जो है लगा दिया है और iron की मदद से हलकी से solding कर देते हैं और solding करने के बाद फ्रेंट्स इसका जो negative सिरा है यानि की black सिरा है उसको हम इसी ground में जो है attach कर देते हैं तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं कि हमने ground में जो है इसका negative सिरा जो है लगा दिया है अब positive सिरे को आपको battery connector के positive सिरे से attach करना है और जैसे ही आप इसको positive स्रे से battery connector के positive स्रे से attach करेंगे आपको जो है problem का solution होता देखेगा तो आप देख सकते हैं कि यहां से धुआ जो है fire हुआ है यह देखिए battery connector के बगल में जो capacitor लगा होता है capacitor के just बगल में एक जो है component लगा हुआ है यह जो है हमारा आपको दिखा देते हैं यह वाला जो black वाला component है यह हमारा short है इसके वज़े सी problem जो है create हो रही है friends तो इस इस capacity यह देखिए आप एक बार फिर से दिखा देते हैं आप देख सकते हैं कि इसमें ही problem जो है create हो रही है तो friends आपको करने कुछ नहीं है बड़ा इजी है इसी component को जो है बाहर निकाल देना है क्योंकि यह short है और इस component को बाहर निकाल देना आप आपकी problem का जो है hundred percent 101 परसेंट जो है solution definitely हो जाएगा तो friends से चलिए अभी उस component को जो है बाहर निकाल देते हैं और पहले तो यह short killer को बाहर निकाल देते हैं और short killer को बाहर निकालने के बाद आपको वह component हटाके mobile को जो है चार्ज करके और चालू करके भी दिखाने का पुरा प्रियास किया जाएगा ठीक है तो अभी बात आती है वह component जो हमने trace किया है पैटर्ण की मदस्थी trace कर दिया है कि कौनसा हमाना component जो है खराब है तो वह आपको बाहर निकालना है तो यह वाला friends हमारा component जो बेलेक था जो जल रहा था जिसमें fire होगा था तो वह हमारा यह वाला component है तो friends इस component को ही बाहर निकालना है आपको कुछ भी करने की आवस्यक्त नहीं है और friends यह component जो है बाहर निकल जाता है तब भी मोबाइल में कोई दिक्कत नहीं आती है और इसके जश्ट वगल में जो अभी इसको चेक कर लेते हैं कि आखिर हमारी problem को solution हुआ है कि नहीं तो friends multimeter को हमने एक बर फिर से रखा है और multimeter को हम रख रहे हैं बीप की रेंज पर यह हमारा component था वो हमने बाहर निकाल दिया है और अभी check कर लेते हैं कि आखिर हमारी sorting की जो problem थी वो solve हो यह कि नहीं तो यह आप देख सकते हैं कि हमारी sorting का जो है डेपनेल्टी problem solve हो चुकी है कि थेंस्व इंक्यावन बॉल्टेज यानि की बिल्कुल सही बॉल्टेज मिल रहे हैं कोई भी problem नहीं और इस तरीगे से बॉल्टेज नहीं मिल रहे हैं और इस तरीगे से बॉल्टेज मिल रहे हैं तो फ्रेंट्स यह बिल्कुल mobile हमारा ओके हो चुका है बिल्कुल में कोई भी sorting नहीं है तो फ्रेंट्स वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बगलंग लें घंट्यू के दबाके और पर क्लिक करना बिल्कुल में भूलें कि फ्रेंट्स हमेंसा आपके लिए हमेंसा इसी तरह की वीडियो जो है लेके आगे रहते हैं तो चलिए mobile को अन कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि mobile हमारा ओन भी हो गया है तो फ्रेंट्स चैनल